हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं वाली पूलिस ने बड़ी संख्या में इलक्रोनिक उपकरण ना केवल जब्त किये बलके बड़ी जालसाजी से परदा फाश किया है और गैस के उत्खनन में काम कर रही स्पीड सर्च एंड सिक्यारिटी सर्विस कंपनी ने बाड़ मेर पूरी सदिशक से इस पूरे गोरक दंदे की लिखिश शिकायर की थी जिस पर एक्शन में आई बाड़ मेर पूलिस ने बाड़ मेर के रेलवे स्टेशन के सामने से एक दुकान से ये जालसाजी वाले इलक्रोनिक उपकरण को जब्त किये जब्त समान लोकल दिल्ली और गुड़गाओं मेर कंपनियों के पंखे, प्रेस, प्रेशर कुकर, गीजर है जिने बहु राश्रे कंपनियों के नाम से ब्रैंड़ेट स्टिकर लगा कर बेचा जा रहा था पूलिस ने मामला दर्श कर जान शुरू कर दी है जागरू टीवे के समधाता से बात करते हुए, बार्ड मेर के कोतवाली पुलीस उगमराट सोनी कोतवाल इन्होंने ये कहा सर आज नकली माल के समध में क्या कर वेगी कि कहां से कौन शेकर केवल्शन ब्राहवन निवाशी सेक्टर 24 चंडिगड आल फिल्ड मेनेजर स्पीड नेटवर्क सेक्टर 34 चंडिगड इसने आकर स्रीमानेश साब को एक इतला दी कि भी हमारे कोपिराइट के अंत्रगत दे करके कंपनिया उनका माल यहां पर राजिस्टुमा करके एक व्यक्ति है जो नकली बना के हमारे स्टिकर लगा के माल बेच रहे हैं उसने यहां सर्वे भी गिया जिस पर फिर्मानेश साब में दीस्टी टीम और हमारे सब इस्पेक्टर मीठ हराम को मौके में बेज़ गे का जागरू टीवे के बाड मेर से ठाकरा मेगवाल की रिपोर्ट